हे नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Kumar स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest For Wealth पे। दोस्तों बात करेंगे कल मार्केट कैसा रहेगा, कौन से स्टॉक्स मूव कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर हिट कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। यार अगर आप मुंबई से बिलोंग करते हो, अगर आप मुंबई रहते हैं या मुंबई के आसपास रहते हो तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। हमने एक सेमिनार प्लान किया है, हमने एक meet-up प्लान किया है। मैं एक्चुअल में मुंबई आपके शहर पहुंच रहा हूं, वहां पे हम डिस्कशन करेंगे ट्रेडिंग साइकोलॉजी को। जी हाँ बिल्कुल, ट्रेडिंग साइकोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर हम बात करें कि सब कुछ आपको आता है, स्ट्रेटजी पता है, बाइंग पता है, सेलिंग पता है, बट फिर भी आप प्रॉफिटेबल नहीं हो सकते अगर आप रूल्स के अकॉर्डिंग काम नहीं कर सकते हैं। अगर आप रूल्स नहीं बनाए हो, अगर आप प्लानिंग नहीं है आपके पास, अगर आपको ट्रेडिंग साइकोलॉजी इंप्रूव नहीं की हुई है तो बहुत दिक्कत आने वाला है, राइट। तो यहाँ पे मुंबई में हमने यही करना है, एक ट्रेडिंग साइकोलॉजी के ऊपर डिस्कशन करेंगे। एंड सेकंड हमने क्या करना है, सेकंड हमने यहाँ पे एक स्ट्रेटजी, एक सेटअप डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हो 70 पॉइंट के स्टॉप लॉस से यहाँ पे 200 से भी ज़्यादा पॉइंट का हमने टारगेट लिया है। ये एक स्ट्रेटजी है जो कि आपको अभी तक पता नहीं होगा, यूट्यूब पे भी नहीं होगा कभी, क्योंकि ये एक नया स्ट्रेटजी हमने बिल्ड किया हुआ है। ये स्ट्रेटजी आप लोगों को मैं दूंगा, प्राइस एक्शन स्ट्रेटजी है, इसमें इंडिकेटर्स भी वर्क करते हैं। ये सब कुछ आपको यहाँ पे मिलने वाला है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी के अभी अगर आप मुंबई से हैं तो ज़रूर साइन अप कीजिए। कहीं और से भी अगर आप आना चाहते हैं तो welcome है आपका। चलिए अभी देखिए वीडियो में मैं आगे बढ़ूं, आगे बढ़ने से पहले आपको मैंने पा, पास्ट डे पे यानी कि फ्राइडे को जो वीडियो बनाया था, सैटरडे को डाला था मैंने, सैटरडे को जो वीडियो बनाया था उसकी छोटी सी वॉइस सुनाऊंगा।
साइड मार्केट अब रेंज में है, जैसे कि सेम उससे पहले भी था, इस रेंज के बीच में मार्केट रुका हुआ है। इधर कहीं पर भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिल रहा है, हमें एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो हम प्लान करेंगे मंडे को 37,960 या 38,000 राउंड लेवल को पकड़ लेंगे। 38,000 के ऊपर अगर सस्टेन करेगा मार्केट तो हम एक बाइंग साइड के लिए प्लान करेंगे। हो सकता है मार्केट एक गैप अप खोले, गैप अप खोलने के बाद मार्केट 38,000 के आसपास से ही रिजेक्शन लेके फिर से एक सेलिंग का सिनेरियो बना दे। तो अगर कुछ ऐसा हो रहा है 38,000 के आसपास पहुंच जाता है मार्केट, एक गैप अप खोल के, अगर यहाँ पे खोलता है या यहाँ पे खोलता है, 38,000 के आसपास ही एक नेगेटिव कैंडल अगर बनाता है तो हम सेलिंग का सिनेरियो भी इनिशिएट कर सकते हैं विद स्मॉल स्टॉप लॉस 30,000 के 38,000 के ऊपर। बट अगर मार्केट एक गैप डाउन कर रहा है, gap down in the sense की यहाँ पर अभी thirty eight, thirty seven thousand eight hundred के आसपास है, मार्केट को 400 पॉइंट यहाँ पे जर्नी करना है अभी। तो अगर मार्केट गैप डाउन कर रहा है जैसे कि 600, 500, तो आपको सिर्फ और सिर्फ वेट करना है। मंडे को थोड़ा सा वॉच, वेट एंड वॉच का भी सिनेरियो रह सकता है। एक बार मार्केट को ट्रेंड पकड़ने पड़ेगा, क्योंकि अगर इसके बीच में रहेगा थोड़ा सा ऊपर नीचे करके साइडवेज रहेगा, जो कि आप प्ले नहीं कर पाओगे। अगर एक ट्रेंडी मार्केट आपको चाहिए, अगर एक, आप एक ऑप्शन बायर हो तो आपको मार्केट को एक तरफ निकलने देना पड़ेगा, वो चाहे मंडे को निकले, वो चाहे ट्यूसडे को निकले। अगर नहीं निकल रहा है तो मार्केट आपके स्टॉप लॉसेस हिट करेगा वॉलेटाइल करके।
तो गाइज आपने देखा कि मैंने आपको उस दिन ही एक दिन पहले बता दिया था। मैं इसलिए नहीं ये रिकॉर्डिंग आपको सुनाया कि आप आ, मैं वाह वाह ही लूटना चाह रहे हैं, वाह सर आपने कमाल कर दिया, बल्कि मैंने इसलिए दिखाया कि आप जो मेरे मेरा वीडियो बनता है ना उसको आप थोड़ा सा फोकस कर सको, उसको आप थोड़ा सा समझ सको, है ना, उसको ध्यान दो, उसको अप्लाई करो। बहुत सारे लोगों के आज हमने पैसे बचा दिए, हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स या फिर व्यूवर्स हैं जो हमारी फैमिली है, उनके मैसेजेस आ रहे हैं सर आपका वीडियो आया था जो हमने देखा तो हमारे पैसे यहाँ पे बच गए लॉस होने से। तो गाइस कल के मार्केट की अगर हम बात करें, कल भी मार्केट अगर फ्लैट ओपन हो रहा है और फ्लैट ओपन होने के बाद अगर ये रेंज ब्रेकडाउन कर दे रहा है, ये रेंज कौन सा है, मैं देखिए यहाँ से सारी ड्राइंग्स एक बार रिमूव करूंगा एंड आपको एक फ्रेश ड्राइंग लगा के दिखाऊंगा। मैं रिमूव ऑल ड्राइंग एक बार वन डे के टाइम फ्रेम पे ले आता हूँ आपको। हाँ, वन डे के टाइम फ्रेम पे फिर से एक हॉल्ट, फिर से यहाँ पे वही सेम रेंज में हॉल्ट ले लिया है। और अभी देखिए expiry भी जल्दी होने वाला है, एक दिन पहले होगा expiry. तो अगर ये सारा <laughs> साइडवेज रहा तो बहुत तगड़े तरीके से प्रीमियम खाने वाला है। तो मैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे आऊँगा, एक रेंज यहाँ पे आप लोगों को दूंगा मैं। अगर इस रेंज को ब्रेक डाउन कर रहा है कल के डे तो हम एक सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं। पंद्रह मिनट का कैंडल, पाँच मिनट का कैंडल भी अगर नेगेटिव बना रहा है तो हम एक सेलिंग के लिए प्लान करेंगे। कंटिन्यू नीचे आएगा, टू हंड्रेड के टारगेट्स भी ये दिखा सकता है, थ्री हंड्रेड के टारगेट भी दिखा सकता है। बट बाइंग हम कहाँ करेंगे? बाइंग करने के लिए अब हमें थोड़ा सा और रुकना पड़ेगा भाई। अगर बढ़िया बाइंग, अगर अच्छी खासी तेज़ी चाहिए तो आपको कम से कम नहीं तो थर्टी एट थाउजेंड या फिर नाइन हंड्रेड फोर्टी का लेवल निकालना ही पड़ेगा। और दिक्कत क्या होगी, अगर आप अग्रेसिव होकर बाइंग करोगे तो बार बार यहाँ से रिजेक्शन लेगा इस एरिया से, थर्टी एट थाउजेंड के आसपास से बार बार रिजेक्शन लेगा। हो सकता है आपका expiry जो है कहीं यहीं पे ही हो जाए कल भी अगर साइडवेज रहा तो, या फिर expiry के दिन मार्केट ट्रेंडी हो कल और साइडवेज देखे। कुछ इस तरह का प्लानिंग रहेगा, देख लेंगे जैसा भी होगा। अगर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन कर रहा है वेल एंड गुड है, ऊपर की तरफ ब्रेकडाउन कर रहा है तो वेल एंड गुड है, और अगर नहीं ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट कर पा रहा है तो फिर दिक्कत। निफ्टी की अगर बात करें, निफ्टी में भी सेम कुछ इस तरह का सिनेरियो है। मैं यहाँ से रिमूव करूँगा। निफ्टी देखिए नीचे आने के लिए एकदम बेकरार है, बस खुलते ही शॉर्ट मारने का देर है, ऐसा प्रतीत हो रहा है। तो क्या करेंगे, निफ्टी में हम एक सेलिंग के लिए प्लान कर लेंगे। अगर निफ्टी जो है इस रेंज को ब्रेकडाउन कर रहा है, जो रेंज हमारा निकल के आ रहा है वो सिक्स फिफ्टी तक का रेंज है, सिक्स फिफ्टी के नीचे अगर निकल रहा है तो हम थोड़ा सा सेलिंग प्लान कर लेंगे। और हमारा टारगेट बहुत बड़ा हम नहीं रखेंगे, छः सौ बीस और छः सौ का लेवल, छः सौ बीस का ही रखना पड़ेगा। और छः सौ बीस का लेवल अगर निकाल रहा है तो और भी ज़्यादा नीचे हमें देखने को मिल जाएगा। ठीक, अगर ऊपर की बात करें हम बाइंग, बाइंग यहाँ पे भी अगर हम देखें तो कम से कम नहीं तो बाजार को आज का डे हाई निकालना पड़ेगा, जो कि बन रहा है सेवन सिक्सटी के अराउंड का। सेवन सिक्सटी के ऊपर निकलता है तभी हम निफ्टी में बाइंग साइड में प्लान करेंगे, अदरवाइज हम नहीं प्लान करेंगे, अभी साइडवेज रह सकता है। राइट, स्टॉक्स की बात करें, सबसे पहला स्टॉक हमारे पास रिलायंस है, छब्बीस सौ रुपये का लेवल ब्रेकआउट की करता हुआ आज हमें मिला और छब्बीस सौ दस के आसपास क्लोज हो गया है। सारा कुछ मैं रिमूव कर दूंगा। रिलायंस में अगर एक दिन के टाइम फ्रेम पे हम लेके आएंगे आपको, तो आप देखोगे मार्केट ने क्या किया, ऊपर गया, रिवर्सल लिया, फिर से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो एक बाइंग साइड का यहाँ पे प्लानिंग रह सकता है। कल का जो हाई था वो था 2625 के आसपास का। अगर 2625 के ऊपर सस्टेन कर रहा है मार्केट, 2626 के ऊपर सस्टेन कर रहा है, तो एक हम बाइंग साइड के लिए सिनेरियो जो है प्लान कर सकते हैं, राइट। ये हमारा बाइंग रहेगा। एंड अगर मार्केट नीचे सेलिंग में आना है तो थोड़ा सा और नीचे मार्केट को जाने देना पड़ेगा, कम से कम नहीं तो 80 का लेवल, 2580 का लेवल अगर निकाल रहा है मार्केट, तो हम एक नया सेलिंग प्लान कर लेंगे। ये हमारे पास रिलायंस में सेटअप रहेगा। नेक्स्ट हमारे पास है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक अगर हमने कल भी देखा था, एक्सिस बैंक अगर आज हम देखें तो कल का हमने क्या सिनेरियो लिया था, हमने सिनेरियो लिया था कि 792 के ऊपर निकल रहा है तो बाइंग करेंगे, 785 के नीचे निकल रहा है तो सेल करेंगे। कहीं भी एक्टिवेट नहीं हुआ है, मार्केट साइडवेज है। कल फिर से ध्यान में रखेंगे, अगर 785 के नीचे निकल रहा है तो हम सेलिंग प्लान करने वाले हैं, अदरवाइज अवॉइड करेंगे, ठीक। ये हमारा सिनेरियो है। होप करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना मत।